हाँ दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं दुर्गेश जायसवाल, मेरे YouTube channel E-Learning With Durgesh में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग जो पढ़ेंगे वह है उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर 2018, माने 2018 में जितने भी करंट अफेयर हैं यूपी स्पेशल से, उसको आज हम लोग आराम से अच्छे से पढ़ लेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग। Clean you clean UP mission का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? अक्षय कुमार को क्लीन यूपी मिशन का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। आगे देखते हैं दोस्तों, यूपी विधान परिषद के वर्तमान सभापति तो कौन है? रमेश यादव। यूपी विधान परिषद के वर्तमान सभापति कौन है? रमेश यादव। आगे दोस्तों, यूपी विधानसभा अध्यक्ष हृदय नारायण दीक्षित, ये प्रश्न पूछ सकता है। यूपी विधानसभा अध्यक्ष कौन है वर्तमान समय में? हृदय नारायण दीक्षित है। यूपी में कैलाश मानसरोवर भवन गाजियाबाद में स्थापित की जा रही है। आगे देखते हैं दोस्तों हम लोग, अंतर्राष्ट्रीय चावल अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान और दक्षिण एशिया क्षेत्रीय सेंटर की स्थापना वाराणसी में होगी और हो चुकी, कल मोदी जी ने उसका उद्घाटन भी कर दिया। आगे देखते हैं दोस्तों हम लोग, यूपी में कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही हैं। यूपी में कृषि मंत्री कौन है? सूर्य प्रताप शाही। आगे, यूपी में वित्त मंत्री राजेश अग्रवाल। राजेश अग्रवाल क्या यूपी के वित्त मंत्री हैं। फिर केंद्रीय सड़क परिवहन और जल संसाधन मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से हंटर मॉडल टर्मिनल की आधारशिला कहाँ रखी गई? गाजीपुर में रखी गई। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको साफ नजर ना आ रहा हो तो ऊपर से आप क्वालिटी बढ़ा लीजिए, वीडियो क्वालिटी बढ़ा लेंगे तो साफ साफ नजर आना शुरू हो जाएगा आपको। फिर दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग, भारतीय पाक संस्था का शुभारंभ कहाँ किया गया? नोएडा में किया गया। चलिए दोस्तों और आगे देखते हैं हम लोग, यूपी में गौरैया दिवस किस तारीख को? 20 मार्च को मनाया गया और 20 मार्च को विश्व गौरैया दिवस के रूप में मनाया जाता है, सॉरी गौरैया दिवस के रूप में। आठवें अंतर्राष्ट्रीय मीडिया सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ? लखनऊ में। आठवें मीडिया सम्मेलन का आयोजन लखनऊ में हुआ। 17 मार्च 2018 को प्रधानमंत्री मोदी जी और फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने मिर्जापुर जिले में प्रदेश के सबसे बड़े सौर ऊर्जा का लोकार्पण किया, जो कितना है? 75 मेगावाट। कहाँ पे किया? मिर्जापुर। कहाँ पे? सोनभद्र के पास। कौन कौन? मोदी जी और फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने। यूपी का बजट 2018-19 कितना रहा? अब देख लीजिएगा, बयालीस हजार चार लाख अट्ठाईस हजार तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए निर्धारित किया गया। एक जिला एक उत्पादन के लिए 250 करोड़ रुपए आवंटित किया गया। आगे देखते हैं दोस्तों हम लोग, बाईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव गौतम बुद्ध नगर नोएडा में आयोजित किया गया। कौन सा? बाईसवां राष्ट्रीय युवा महोत्सव कहाँ पे? गौतम बुद्ध नगर में। फिर आगे देखते हैं दोस्तों, भाग्य लक्ष्मी के तहत यूपी सरकार ने गरीब परिवार को बेटी के जन्म पर पाँच हजार रुपये प्रदान करेगी और साथ ही साथ इक्यावन सौ रुपये माँ को प्रदान किए जाएंगे। माने बेटी को पचास हजार रुपये और माँ को इक्यावन हजार इक्यावन सौ रुपये। किसके लिए? भाग्य लक्ष्मी योजना के तहत। कौन सी सरकार? यूपी सरकार द्वारा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अब। आगे देखिए दोस्तों, प्रकाश है तो विकास है योजना यूपी के मथुरा जिले में शुरू की गई। प्रकाश है तो विकास है, यह योजना यूपी के मथुरा जिले से प्रारंभ की गई। वर्तमान समय में यूपी के लोकायुक्त कौन है? संजय मिश्रा। वर्तमान समय में यूपी के लोकायुक्त कौन है? संजय सॉरी संजय मिश्रा, संजय मिश्रा है। देश की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन नई दिल्ली से वाराणसी रेलवे स्टेशन तक 2019 में संचालित होगी। आगे देखते हैं दोस्तों, हाल ही में फैजाबाद मंडल का नाम बदलकर अयोध्या मंडल कर दिया गया। इसमें कुछ पांच जिले हैं। कुल कितने हैं? पांच जिले। माने फैजाबाद मंडल का नाम बदलकर अयोध्या मंडल कर दिया गया। इसमें कितने जिले हैं? पांच जिले हैं। चलिए दोस्तों और आगे देखते हैं हम लोग। अयोध्या में लगभग 800 करोड़ 800 करोड़ की लागत में श्री राम जी की प्रतिमा का स्थापना होगी, जिसकी ऊंचाई एक सौ इक्यावन, एक सौ, सॉरी, एक सौ बावन मीटर है, एक सौ बावन मीटर होगी। आगे देखती है, देखा जाता है यूपी में रेल पार्क की स्थापना फतेहपुर में की जा रही है। रेल पार्क कहाँ पे? फतेहपुर में। आगे देखते हैं, चौदह नवंबर 2018 को मुख्यमंत्री योगी जी द्वारा कानपुर में तीन दिवसीय यूपी डिफेंस एक्सपो 2018 का उद्घाटन किया जा रहा है। समाजवादी पार्टी के पूर्व नेता शिवपाल सिंह यादव द्वारा एक नई पार्टी बनाई गई जिसका नाम रखा गया प्रगतिशील समाजवादी पार्टी। क्या रखा गया? प्रगतिशील समाजवादी पार्टी रखा गया। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग अब। हाथियों के लिए भारत का पहला विशेष तरह का अस्पताल कहाँ स्थापित किया गया? मथुरा में स्थापित किया जाएगा। यूपी का सत्रहवां नगर निगम शाहजहांपुर को बनाया गया। इसके पहले सोलह नगर निगम थे, सत्रहवां किसको बनाया गया? शाहजहांपुर को बनाया गया।
क्षेत्रीय रेल प्रशिक्षण संस्थान गाजीपुर में स्थापित की जा रही है। यूपी में रसोत्सव का आयोजन मथुरा में हुआ था। हाल ही में भारत सरकार ने यूपी भदोही, जिसका वर्तमान नाम संत रविदास नगर, को कालीन के लिए जीआई टैग दिया। जीआई टैग ध्यान दीजिएगा, भदोही के कालीन नगरी से कहते हैं। वर्तमान नाम शायद आपको पता भी होगा, संत रविदास नगर है। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार कारोबार सुगमता में यूपी को बारहवां स्थान मिला। कौन सा स्थान? बारहवां स्थान मिला। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग अब। प्रधानमंत्री मोदी ने बाण सागर नहर परियोजना का उद्घाटन कहाँ किया? मिर्जापुर जिले में किया। किस सागर का? बाण सागर नहर परियोजना का उद्घाटन मिर्जापुर जिले में किया। किसने? प्रधानमंत्री मोदी जी ने। ये देखिए दोस्तों, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण था जो मैंने बताया। अब इसी प्रक्रम में हम लोग और आगे देखते हैं। राज्यपाल राम नाईक द्वारा हाल ही में फिर फिर अधीर पुस्तक का विमोचन किया गया। यह पुस्तक इंदु प्रकाश ने लिखी थी। आगे दोस्तों, यूपी सरकार द्वारा आयोजित एक जिला एक उत्पाद सम्मेलन का टैगलाइन नई उड़ान नई पहचान। यूपी सरकार द्वारा आयोजित एक जिला एक उत्पादन सम्मेलन का जो टैगलाइन था वह नई उड़ान नई पहचान थी। आगे देखते हैं दोस्तों, यूपी कैबिनेट के फैसले के अनुसार छह जिलों में डिफेंस कॉरिडोर होगा। आगे देखते हैं दोस्तों, सैमसंग ने विश्व की सबसे बड़ी मोबाइल फैक्ट्री की स्थापना कहाँ की? उत्तर प्रदेश के नोएडा में की। चलिए दोस्तों और आगे बढ़ते हैं हम लोग। यूपी पर्यटन विभाग द्वारा तैयार किए गए गीत चलो कुंभ चले कुंभ शंकर महादेव ने गाया। किसने गाया? शंकर महादेवन, सॉरी शंकर महादेवन ने गाया। आगे देखते हैं दोस्तों हम लोग। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2018 के अवसर पर ग्यारह लाख तिरसठ हजार लोगों ने सहारनपुर में भाग लेकर एक कीर्तिमान स्थापित किया। कहाँ पे? सहारनपुर में। कितने लोग? ग्यारह लाख तिरसठ हजार। चलिए आगे देखते हैं हम लोग अब। तीन तलाक बिल के ड्राफ्ट पर सहमति जताने वाला भारत का पहला राज्य यूपी उत्तर प्रदेश। कौशल विकास नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य यूपी है। और आगे देखते हैं दोस्तों हम लोग।
ऐसे ऐसे बांधी जा।
चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। सौर ऊर्जा से पाँच दशमलव पाँच मेगावाट बिजली उत्पादन करने वाला देश का पहला विश्वविद्यालय अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय बना। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। यूपी सरकार ने भगवत गीता के अध्ययन के लिए मथुरा में एक नए अनुसंधान संस्थान की स्थापना की सहमति दी। 21 जून 2018 को विश्व संगीत दिवस के अवसर पर 21 जून विश्व पर्यावरण विश्व संगीत दिवस के अवसर पर यूनेस्को ने वाराणसी शहर को संगीत शहर के रूप में मान्यता दी या मान्यता प्रदान की। आगे देखते हैं दोस्तों हम लोग। यूपी में पहला रेशम अनुसंधान केंद्र गोरखपुर में स्थापित किया गया। देश का पहला काला हिरण संरक्षण जोन इलाहाबाद वर्तमान प्रयागराज में प्रस्तावित है। अब आगे देखते हैं दोस्तों, अयोध्या में राजकुमारी सूरी राणा का एक स्मारक बनाया गया है। राजकुमारी सूरी राणा दक्षिण कोरिया की है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब यूपी का नया अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जेवर एयरपोर्ट गौतम बुद्ध नगर नोएडा में स्थापित है। फिर गीता रिविजेड बुक के लेखक हृदय नारायण दीक्षित हैं। ये कौन है? विधानसभा अध्यक्ष। यूपी मतलब उत्तर प्रदेश भारत भारती पुरस्कार 2017 रमेश चंद्र शाह को प्रदान किया गया, जबकि 2018 का आनंद प्रकाश को 22 जनवरी में को दिया गया। चौथा भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2018 का आयोजन कहाँ किया गया? लखनऊ में किया गया। आगे देखते हैं दोस्तों हम लोग। अंतर्राष्ट्रीय पक्षी महोत्सव 2018 दुधवा राष्ट्रीय पार्क में आयोजित किया गया। यूपी सरकार द्वारा कुपोषित बच्चों को सुधार हेतु सब सबरी ऐप लॉन्च किया जाएगा या किया गया। महिलाओं द्वारा संचालित किए जाने वाले यूपी का पहला railway station Govindpuri railway station है। यह पूरी तरह से महिलाओं द्वारा संचालित यूपी का पहला और भारत का पहला रेलवे स्टेशन हुआ। यूपी का सबसे बड़ा solar cell plant Dadar Kalan Mirzapur में स्थित है।
यूपी सरकार द्वारा पहली जापानी पहली जापानी इंसेफ्लाइटिस की रोकथाम के लिए यूनिसेफ के सहयोग से चलाया गया अभियान दस्तक है। कौन सा है? दस्तक। कर्मयोगी योगी आदित्यनाथ के जीवन पर आधारित पुस्तक के लेखक रमेश चंद्र सिन्हा जी हैं। कर्मयोगी योगी जीवन पर आधारित पुस्तक कौन लिखा है? रमेश सिन्हा जी। नाबार्ड द्वारा स्थापित दक्षिण पूर्वी एशिया का प्रथम जल केंद्र कहाँ पे है? लखनऊ में स्थित है। आगे देखते हैं हम लोग। इलाहाबाद, जिस वर्तमान प्रयागराज हाई कोर्ट का नया चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन बना? गोविंद माथुर को नियुक्त किया गया। कौन? गोविंद माथुर को नियुक्त किया गया। आगे देखते हैं हम लोग, आगे देखते हैं हम लोग। महिला स्वास्थ्य और महिला स्वास्थ्य और सशक्तिकरण पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ हुआ? कानपुर में हुआ। आगे पीएम नरेंद्र मोदी ने इंडियन कॉरपोरेट एक्सपो का उद्घाटन कहाँ किया? वाराणसी में किया। यूपी में एम्स की स्थापना रायबरेली और गोरखपुर में की जाएगी। यूपी के अमेठी जिले को पिंडरा पिंडारा ठाकुर गांव एक सितंबर 2018 को पूरी तरह से डिजिटल हो गया। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग। हाल ही में सनावडी गांव में कांस्य युगीन रथों की खोज यूपी के बागपत जिले से की गई। यूपी मुख्यमंत्री योगी जी और रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमण अलीगढ़ में डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉरिडोर लॉन्च किया। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग और आप सभी को शेयर कर दिए दीजिएगा। पंद्रहवां प्रवासी दिवस यूपी के वाराणसी शहर में आयोजित किया जाएगा। यूपी के लखनऊ शहर में कृषि कुंभ 2018 का आयोजन किया गया। सितंबर 2018 में सरकार द्वारा किए गए आंकड़ों के अनुसार मनरेगा के तहत रोजगार उपलब्ध कराने में यूपी का दूसरा स्थान रहा। स्वच्छता ही सेवा है अभियान 2018 की शुरुआत कहाँ हुई? फतेहपुर में हुई। यूपी राज्य की पुलिस ने डायल एफआईआर योजना की शुरुआत की। यूपी सरकार ने 20 जुलाई 2018 को बेरोजगारी भत्ता योजना को बंद कर दिया। यह योजना 2012-13 में प्रारंभ की गई थी। कृष्ण कुटीर योजना की शुरुआत वृंदावन मथुरा में हुई। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा वाराणसी शहर स्थित खिड़किया घाट में अलकनंदा अलकनंदा क्रूज का उद्घाटन किया गया। यूपी ट्रैवल मार्ट 2018 लखनऊ में आयोजित किया जाएगा।
बुंदेलखंड एक्सप्रेसवे का नाम बदल के अटल बिहारी वाजपेयी वे का नाम रखा गया। आगे दोस्तों, एक जनपद एक उत्पाद शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ? लखनऊ में आयोजित किया गया। जुलाई 2018 में बाराबंकी मुख्यमंत्री योगीनाथ जी द्वारा वन महोत्सव 2018 का शुभारंभ किया गया। 10 जुलाई 2018 को मुख्यमंत्री आदित्यनाथ द्वारा लखनऊ में यूपी उद्यमी महासम्मेलन 2018 आयोजित किया गया। सोलर ऊर्जा लैंप की शुरुआत बेटी गांव लखनऊ में इसकी शुरुआत की गई। दोस्तों, आज हमने आपको पूरा यूपी के जितने भी करंट अफेयर थे 2018 के प्रमुख घटित होने वाली घटना, उनको मैंने आपको बता दिया। इसकी पीडीएफ आपको मेरे Telegram channel E-Learning With Durgesh पर मिल जाएगी, वहाँ सर्च करिएगा दुर्गेश सर बिना स्पेस दिए, वहाँ आपको प्राप्त हो जाएगी। अथवा ये हमारे Facebook page E-Learning With Durgesh से भी आप लोड कर सकते हैं और इसके नोट्स बना सकते हैं। जल्दी ही मैं प्रमुख समसामयिकी का सीरीज आपको जल्दी ही पहुंचाऊंगा, जो परीक्षा के लिए बेहद महत्वपूर्ण होगा। तो दोस्तों, अगर ये आपको वीडियो पसंद आया हो तो और लोगों को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। आगे आप सभी की इच्छा, आप सभी को मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं। भगवान करे आप अपने मिशन में ज़रूर जल्द से जल्द सफल हो और मेरी शुभकामनाएं आपके साथ है। जय हिंद, जय भारत।